Assalam o Alaikum, Welcome to my channel. मेरा नाम है फ़ायज़ा और आप देख रहे हैं Faiza food funda YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी क्विक एंड इजी बिरयानी की रेसिपी। हमने पहले तो बहुत सी बिरयानियां बनाई हैं चिकन वगैरह की, लेकिन आज मैं आपको egg biryani बनाना बताऊंगी जो बनाने में बहुत आसान है और टेस्ट में लाजवाब है। जो लोग कंट्री से बाहर अकेले रहते हैं वो भी इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो मुकम्मल रेसिपी जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो चलिए बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिए हैं छः अदद अंडे, इनको बॉईल कर लिया है। इनको इस तरह से हल्के हल्के से कट्स लगा लेंगे। सभी को कट्स लगा लिए हैं। अब एक पैन में एक खाने का चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है। अब इसमें शामिल करेंगे हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ चम्मच नमक। शामिल करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आंच को लो ही रखेंगे ताकि मसाला जले नहीं। अब इसमें अंडे शामिल करेंगे और पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, अंडे फ्राई हो चुके हैं। अब इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई में डालेंगे half cup cooking oil. Oil गरम हो चुका है। अब हम इसमें शामिल करेंगे साबुत गरम मसाला। इसमें है दो बड़ी इलायची, तीन से चार लौंग, एक बादियान का फूल और दो दालचीनी के टुकड़े। अब डालेंगे दो तेज़पत्ता और एक चम्मच साबुत ज़ीरा शामिल करेंगे। मसाले को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक इसमें से खुशबू आना ना शुरू हो जाए। मसाले में से खुशबू आना शुरू हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे एक बड़े साइज का कटा हुआ प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट दो खाने के चम्मच। इसको थोड़ा फ्राई करेंगे और अब डालेंगे कटी हुई हरी मिर्चें और अब डालेंगे एक बड़े साइज का कटा हुआ टमाटर। थोड़ा फ्राई करने के बाद इसमें शामिल करेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और थोड़े से पुदीने के पत्ते। इनको भी थोड़ा फ्राई करेंगे।
और अब शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस। एक चम्मच नमक, हाफ खाने का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अब मैंने इसमें डाल दिया है एक प्याली दही और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको भून लेंगे। और अब डालेंगे दो गिलास पानी। पानी में बॉयल आने तक इसको कवर कर देंगे। पानी में बॉयल आ चुका है। अब इसमें शामिल करेंगे 500 ग्राम बासमती चावल। इनको मैंने आधा घंटा पहले अच्छी तरह से धो के भिगो लिया था। और साथ ही इसमें शामिल कर देंगे थोड़ा सा सोया सॉस। और जनाब अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के बटन को भी लाजमी प्रेस करिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। और पाँच मिनट के लिए इसको कवर कर देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इसमें थोड़ा सा पानी रह गया है। अब हम इसमें शामिल करेंगे फ्राई किए हुए अंडे और 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके दम पे लगा देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम देख लेते हैं। ये देखिए जी चावल अच्छे से गल चुके हैं और कितने खिले खिले बने हैं। माशाल्लाह बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। आप घर में ज़रूर ट्राई करिए और कमेंट करके मुझे भी बताइए कि आपके कैसे बने हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और फैमिली और दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करिए। और अपना बहुत सा ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।